जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका SSB crack exams में। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे important topics for NDA physics, क्योंकि फिजिक्स पोर्शन से अराउंड 25 क्वेश्चंस जो हैं पूछे जाते हैं और एक क्वेश्चन 4 मार्क्स का होता है, तो that means total 100 marks approximately आप केवल और केवल फिजिक्स पोर्शन से स्कोर कर सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आप फिजिक्स को अच्छे तरीके से पढ़ें। अभी हम इस वीडियो में वही चीज़ देखेंगे कि क्या-क्या चीज़ पर हमको ज़्यादा फोकस करना है। तो इसकी शुरुआत सबसे पहले हम करेंगे एनालाइज करने से, जो हमारे पास प्रीवियस ईयर का ट्रेंड आया है। तो अगर आप प्रीवियस ईयर का ट्रेंड देखते हैं तो नाइन्थ और टेंथ क्लास के जो चैप्टर्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा पूछे गए हैं, ऐसा नहीं है, तो आपको वो चीज़ बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी है। तो आप अगर देखेंगे यहाँ पर अप्रोक्सीमेटली 6 क्वेश्चन ये रहे, 4 क्वेश्चन ये रहे, तो that means approximately 10 questions आपके पूछ लिए गए। और देखिए electricity में तो, अ, 2 में तो, अ, 6 क्वेश्चंस केवल और केवल electricity पोर्शन से ही पूछे हैं। सो दैट मीन्स बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप नाइन्थ और टेंथ के तो सारे चैप्टर कवर करने ही करने हैं। ओके, और चूंकि क्वेश्चंस का लेवल जो है आपका इजी टू मॉडरेट ही वेरी करता है, कहाँ से कहाँ तक, इजी टू मॉडरेट। एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं आएगा जो बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो। ओके, तो क्वेश्चन का लेवल ज्यादा डिफिकल्ट नहीं आता है, इजी टू मॉडरेट वेरी करता है। ठीक है, अब अगर हम क्लास 11th का एनालिसिस देखते हैं, जो क्लास 11th के चैप्टर हैं, तो इसमें भी काफी अच्छे खासे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, है ना। तो ये डिपेंड करता है, कभी किसी साल कोई इसी चैप्टर से मेजर पूछ लिया जाता है, कभी किसी साल किसी चैप्टर से। सो इट, लेकिन आपको पढ़ने सारे ही हैं। ओके, अगर हम ट्वेल्थ की बात करें तो ट्वेल्थ में भी आपके अक्सर पूछ लिए जाते हैं। तो मैं हर चैप्टर में क्या-क्या इंपॉर्टेंट है वो सारा डिस्कस करूंगी। उसके सिवा ये जो कुछ टॉपिक्स हैं, general principles in the working of simple pendulum, simple pulley, siphon, lever, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस बार इन्होंने 2 क्वेश्चन केवल और केवल इसी पोर्शन से पूछे थे। तो आप इसकी वीडियोस हमारे कोर्स में चेकआउट कर सकते हैं, सब पर जो है वीडियोस और स्टडी मटेरियल प्रोवाइडेड है। ओके, अब हम सभी चैप्टर वाइज का जो है देखते हैं क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले फिजिकल वर्ल्ड एंड मेजरमेंट में अगर हम देखते हैं यूनिट में, देखो 9 10 तो आपको बिल्कुल स्किप करना ही नहीं है। अब इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जो है हम क्या-क्या इंपॉर्टेंट है वो चीज़ पर गौर करेंगे, जिसमें से अधिकतर क्वेश्चन पूछे गए हैं। So physical world and measurements में जो है fundamental and derived units, SI unit की किस चीज़ की क्या यूनिट होती है, डायमेंशन ऑफ फिजिकल क्वांटिटीज, जैसे कि अगर आपको एरिया का कहा जाता है तो एल स्क्वायर, ये इस तरीके से ये जनरली पूछेंगे आपसे, कैपिटल जी या बल्क मॉड्यूलस, इन सब के जो है डायमेंशंस पूछ सकते हैं। उसके बाद अगर हम काइनामेटिक्स में देखते हैं तो इक्वेशन ऑफ मोशन जो कि मोशन चैप्टर में भी है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तीनों इक्वेशन ऑफ मोशन आपको आनी चाहिए। ओके, उसके बाद मल्टीप्लिकेशन ऑफ वेक्टर्स कैसे करते हैं हम, scalar and scalar dot product या क्रॉस एंड वेक्टर प्रोडक्ट। उसके बाद प्रोजेक्टाइल मोशन से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो उसमें जो तीन इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेज हैं आपके पास वो तीनों के तीनों आपको याद होने चाहिए प्रोजेक्टाइल के। ओके, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन भी काफी इंपॉर्टेंट है, इसमें से भी काफी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओके, अगर हम लॉज ऑफ मोशन यूनिट की बात करते हैं तो Newton second law of motion बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, law of conservation of linear momentum and centripetal force. Okay, these are very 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 important topics in these units. Okay, आगे चलते हैं। अगर हम वर्क एनर्जी एंड पावर की बात करते हैं तो वर्क डन में से काफी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं आपके एफ डॉट एस फॉर्मूले से ही। ओके, वर्क एनर्जी थ्योरम आप लोग पढ़ेंगे, पावर आपको जरूर से पढ़नी है, potential energy of a spring क्या होती है, कंजर्वेटिव फोर्सेस क्या होती हैं, ये सारी चीजें यहाँ पर इंपॉर्टेंट हैं। वहीं अगर हम motion of system particles and rigid body में अगर हम देखते हैं, law of conservation of angular momentum बहुत इंपॉर्टेंट है, और जो सिंपल आपके पास ज्योमेट्रिकल ऑब्जेक्ट्स हैं उनकी वैल्यू जो आती है मोमेंट्स ऑफ इनर्शिया की, जो आपके पास टेबुलर फॉर्म में होती है, वो जरूर से आपको याद कर लेनी है। उसका डेरिवेशन नहीं, लेकिन आपको वो वैल्यूज याद कर लेनी है कि इस वाले ऑब्जेक्ट के लिए, रॉड के लिए सेंटर से अगर पास हो रही है तो कितनी है, सर्कल है, डिस्क है, तो उनके लिए कितनी आ रही है, सो वो आपको सारी याद करनी है। इसमें ग्रेविटेशन चैप्टर की अगर हम बात कर रहे हैं तो यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, acceleration due to gravity and its variation ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, और Kepler's law of planetary motion. Okay, ये ग्रेविटेशन यूनिट में ये तीन चीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और सबसे ज्यादा अगर आप मेरे से पूछेंगे इसमें भी तो acceleration due to gravity and its variation, इसके वेरिएशन के बारे में काफी पूछ लिया जाता है। ओके, नेक्स्ट है properties of bulk matter. Okay, तो इसमें आपको हुक्स लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है, pressure due to a fluid column जो आपके पास फॉर्मूला होता है एच रो जी वाला, वो वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, आर्किमिडीज प्रिंसिपल बहुत इंपॉर्टेंट है, सरफेस टेंशन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्रॉपर्टीज ऑफ बल्क मैटर में ये सारे के सारे आपको करने ही करने हैं। थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर में जो है एनोमलस एक्सपेंशन ऑफ वाटर, ये जो इसका ग्राफ कुछ इस तरीके से आता है कि डेंसिटी जो है आपकी बढ़ रही है on increasing the temperature, so that is the important. ये जो फोर डिग्री सेल्सियस पे आपका मैक्सिमम आता है तो उसी से जनरली पूछ लिया जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Okay, latent heat capacity, heat transfer में जो conduction, convection and radiation method होते हैं, तो ये भी आपके इंपॉर्टेंट है। थर्मोडायनेमिक्स की बात करें तो टेम्परेचर इंपॉर्टेंट है, यानी आपको सेल्सियस से फ़ारेनहाइट, फ़ारेनहाइट केल्विन और अगर कोई और स्केल दे दिया जाए तो उसमें कन्वर्ट करना आना चाहिए टेम्परेचर को। फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स है आइसोथर्मल एंड एडियाबैटिक प्रोसेसेस, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट काइनेटिक थ्योरी में उसके अजम्पशंस क्या हैं काइनेटिक थ्योरी के और इसका इंटरप्रिटेशन ऑफ टेम्परेचर, ये दोनों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वहीं अगर हम ऑसिलेशन एंड वेव्स की बात करते हैं तो यहाँ पर टाइम पीरियड एंड फ्रीक्वेंसी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। सिंपल पेंडुलम और उसका time period, transverse and longitudinal waves, sound, speed of sound and beats. These are very very important topic in the oscillation and waves. Electrostatics में अगर हम देखते हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इंपॉर्टेंट है, गॉसेस थ्योरम, कैपेसिटर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कैपेसिटेंस उसकी कितनी होती है और उनका वेरिएशन अगर आपने एक स्लैब इंसर्ट करी है, डाइइलेक्ट्रिक इंसर्ट करा है तो कैसे वेरी करेगा, तो वो चीज़ आपको याद होनी चाहिए, उसके फॉर्मूलेज। उसके बाद अगर हम करंट electricity में बात करते हैं तो इलेक्ट्रिक करंट क्या चीज़ होती है, Ohm's law, electrical resistivity, combination of resistors, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको तो बिल्कुल स्किप करना ही नहीं है। Okay, magnetic effects of current and magnetism अगर हम देखते हैं तो इसमें जो है हमारे पास एम्पियर्स लॉ इंपॉर्टेंट है, सोलेनॉइड इंपॉर्टेंट है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इंपॉर्टेंट है, magnetic properties of para, dia and ferro materials भी इंपॉर्टेंट है। Electromagnetic induction and alternating current unit में अगर हम देखते हैं तो फैराडेज लॉ इंपॉर्टेंट है, लेंज लॉ इंपॉर्टेंट है, फैराडेज राइट हैंड रूल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये तो काफ़ी बार पूछा गया है। Peak and RMS value of alternating current और voltage, resonance and AC generator, these are very very important topics. Next अगर हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की बात कर रहे हैं तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम आपको ऑर्डर वाइज याद होना चाहिए कि कैसे किसकी वेवलेंथ सबसे ज्यादा और किसकी सबसे कम है। सो अकॉर्डिंगली आप लोग उसको याद कर सकते हैं। इसका निमोनिक भी मैंने आपको दिया है, आप स्टडी मटेरियल में चेकआउट कर सकते हैं। ओके, ऑप्टिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसमें स्फेरिकल मिरर्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, मिरर फॉर्मूला क्या है, image formation by lenses and mirror, जो आपके पास सिक्स एंड टू केसेस आते हैं दोनों में ही, मिरर और लेंसेज में, वो सारे आपको पता होने चाहिए। लेंस फॉर्मूला क्या होता है, मैग्निफिकेशन क्या होता है, कैसे इसके फॉर्मूले को विद साइन कन्वेंशन यूज कर सकते हैं, power of a lens, angle of deviation in prism, microscope, telescope, fringe width and polarization. So these are the very important topics from the optics. Okay, then next is the dual nature of radiation and matter. Photoelectric effect बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसकी जो इक्वेशन है आइंस्टीन्स फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन, वो भी आपको पता होना चाहिए, और डी ब्रॉगली रिलेशन जो हमारे पास हाइपोथेसिस है उससे जो आप मैटर वेव्स जो निकालते हैं that is very very important. Next अगर हम एटम्स एंड न्यूक्लियाई चैप्टर की बात करते हैं तो वहां पर रदरफोर्ड मॉडल ऑफ एटम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Radioactivity, nuclear fission and fusion आपको जरूर से पढ़ने हैं। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में अगर हम देखते हैं तो IV characteristic in forward and reverse bias, okay, जो आपके पास इस तरीके से आती है ना कैरेक्टरिस्टिक्स ये ऐसे, that characteristic is very very important. Diode as a rectifier जब यूज होता है तो उसको जरूर से पढ़िएगा। ट्रुथ टेबल्स भी आप इसमें डाल सकते हैं कि डिफरेंट गेट्स के लिए क्या-क्या ट्रुथ टेबल्स हैं। उसके बाद कम्युनिकेशन सिस्टम में अगर हम बात करते हैं तो AM modulation and GPS, these are important topics in this unit. So I hope आपको ये सारे important topics समझ में आए होंगे और आपको ये तो बिल्कुल स्किप नहीं करने हैं, तो मगर इसका मतलब ये नहीं है कि इसके सिवा जो topics हैं उसमें से क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। The main thing here is कि इन यूनिट्स में ये चैप-, इन चैप्टर्स में ये वाले topics बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि इनमें से क्वेश्चन पूछे गए हैं। Okay, so I hope this thing is clear to you. And अगर आप लोग एनरोल होना चाहते हैं हमारे कोर्सेज के लिए तो आप हमारी, अ, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है लिंक दिया गया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं ऐप्स को and you can enroll in our courses at very affordable rates. Okay, अगर आप लोग SSB की भी तैयारी कर रहे हैं तो that is also done in our application. आप उधर जाइए, उधर लाइव क्लासेस होती हैं, आपको अच्छे से बताया जाता है कि किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करनी है, क्या पूरी डिटेल में आपको उसमें समझाया जाता है, सभी चीज़ों के आपके पास स्टडी मटेरियल्स भी मिलेंगे आपको। So that is very crucial if you are preparing for the SSB interview. और इन सभी कोर्सेज पर अगर आपको 10% का डिस्काउंट चाहिए तो वॉरियर 10 कोड यूज करना ना भूलें, इससे आपको एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। So I hope these things are clear to you and I will see you in the next video. Till then, Jai Hind.
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSB crack exams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।